देखरें नुज़ेटीन मद्धिप्रदेश 36 गर्ड मैं हूँ अपर्णा मौज़म वक्त होगया MP अप तक का शुरुआत कर रहें असवक्त की बड़ी खबर के साथ बड़ी खबर आपको बता दे पहले फेज में 19 अप्रेल को 6 सीटे दूसरे चरण में 26 अप्रेल को 7 सीटे तीसरे फेज में 7 माई को 8 सीटे और 8 चौथे चरण को 13 माई को 8 सीटों पर वोटिंग होगी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं मद्द प्रदेश में इस बार 5 करोड 63 लाग 40 हजार 64 मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे मद्द प्रदेश के 29 लोगसभा सीटे और 4 चरणों में इन 29 लोगसभा सीटों को बाटा गया है रतीचे देश भर के लिए 4 जून को सामने आएंगे और 4 जून को ये साफ पोचाएगा कि आपने याने जनता ने किसे चुना है तो पहले चरण के शुरुआत लोगसभाचनाओ की होगी 19 अप्रेल को और इस पहले चरण में मद्द प्रदेश की 6 सीटों के लिए भी मतदान किया जाएगा दूसरे फेज में 26 अप्रेल को 7 सीटे होंगी तीसरे फेज में 7 मई को 8 सीटे और 4 चरण में 13 मई को 8 सीटों पर बोटिंग होगी सरकार कौन बनाएगा इसको लेकर सभी अपने अपने दावे कर रहे हैं लेकिन बीजेपी ने नारा दिया है 350 पार का NDA के लिए 400 पार का नतीज का नारा तो चुनाओ की तारीखों के ऐलान के बाद बीजेपी ने पूरी तयारी होने का दावा किया है मुखे मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि बीजेपी कारे करता तीसरी बार मोधी को प्रधार मंत्री बनाने को तयार है तो वही उप मुख्य मंत्री राजेंदर शुक्रिंग ने कहा कि बीजेपी और हमारे पूरे कारेकरता चुनाओ के लिए पूरी तरह तयार है हम माध्यप्रदेश में 29 में से 29 सीटे जीत रहे हैं बीजेपी को मिल रहे हैं और हमारे बूत तक सारे कारकरता चुनाओ के लिए लग गये हैं और यहां पर जो साथ इकरा है बैतूल में जो कारकरता संभेलन है उससे आप अंदाज लगा सकते हैं हमारे बूत तक सारे कारकरता चुनाओ के लिए लग गए है और यहां पर जो साथ इकरा है हमारे बैतूल में जो कारकरता संभेलन है उससे आप अंदाज लगा सकते हैं पार्टी के कारकरता बोदी जी को प्रधान मंत्री पनाने के लिए उससाथ से भरे हुए अब जोनाओ आयोक ने लिए का है कि जिता की स्टार प्रचारक है उन्हें किसी भी तरह से गलत बाते या धिंदी बाते नहीं कहने हैं पार्टी ने निवसेटीन की टीम ने पूर्वसीम शेवरासिंग चौहान से भी खास बातचीत की उन्होंने क्या खास सुनवा के हैं कि बड़ी चुनोती है यह चुनाओ क्योंकि चार सो पार का एक बड़ा लक्ष तैक किया है कोई चुनोती नहीं है चारों तरफ भाजपा की पक्ष्में बातावरण है नरेंद्र मोदी जनता के दिल में वसे हैं सबकी सिर्द्धा और विश्वास के कैंद्र हैं एक लहरनी आंधी चल रही है बीजेपी के पक्ष्में मोदी फिर प्रधान अमंत्री बने इसलिए रमसांदार सफलता प्राप् करें तो इंडी गठ बंदन के लोग भी कह रहे हैं किस बार हम वापस आ रहे हैं राहूल गांदी करें भारज जोडो यात्रा में तमाम वो दावे कर रहे हैं तमाम गारेंटी देने का काम भी कर रहे हैं क्या लगता उससा कुछ असर जनता पर पढ़ेगा आत्मिस्वास कहना कि कॉंगर्स की टीम बूट्सतर तक सक रिये हैं कॉंगर्स भी तयार है जो देश के लिए समाज के लिए दुनिया के अंदर भारत को विक्सित देश वनाने का जो संकल्प माननी प्रदानमंतर जी का है इस दिसा में सबकी भूमिका बनेगी और मद्ध्य प्रदेश मे कि 29-39 की सीटर जीत करके इस बार मद्ध्य प्रदेश कंदर इत्यास परेगा ती कॉंग्रेस की पुई तयारी है गर अब विधान साबा का चुनाओं देखें तो कॉंग्रेस का महुल था और आठ में से नो में से साथ चैनल कॉंग्रेस की जीत की बात कर रहे थे उससे भी ह जीतू पड़वारी जी ने जित्तवी जिलाद देख्षन की वर्च्वल मिटिंग ली आज ब्लॉक अद्ध्यक्स होगी बोपाल की मिटिंग में सब जगें मिटिंग चल रही है वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्याष विशुन्दत सर्म शर्मा ने कहा कि चुनाव पर्व की घोशना के लिए एमपी बीजेपी के तरह से एसी आए को धनेवाद समाज के लिए दुनिया के अंदर भारत को बिक्सित देश वनाने का जो संकल्प मननी प्रदानवंत्री जी का है इस दिसा में सबकी भूमिका बनेगी और मद्ध्य प्रदेश में भी इस बार इत्यास वनेगा जादा जादा मद्दान भी होगा और भारती जनता पार्टी प्रतेक बूठ पर चुनाव जीतने के संकल्प के साथ आज हम काम कर रहे हैं प्रदानमंत्री मोदीजी के नित्रत में और मुझे पूर विश्वास है कि 29-29 की सीकर जीत करके इस बार मद्ध्य प्रदेश के अंदर इत्यास परेगा वहीं कॉंग्रेस की नेता और पूरु मंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि चुनाव में नया मुद्धा चुड़ गया है इलेक्टोरल बॉंड का कॉंग्रेस की पूरी तैयारी है गर अब विधान सहबा का चुनाओं देखें तो कॉंग्रेस का महौल था और आठ में से नो में से साथ चैनल कॉंग्रेस की जीत की बात कर रहे हैं उससे भी हमारी मंडलम सेक्टर ब्लॉक की सब तैयारिया होई थी वो तैयारिया बर करा रहे कल जीतू पड़वारी जी ने जित्ते वी जिलाद देक्षन की वर्च्वल मिटिंग ली आज ब्लॉक अद्दक सुगी बोपाल की मिटिंग में सब जगें मिटिंग चल रहे हैं तिक कॉंग्रेस की पूरी तैयारिया है गर अब विधान साब वहीं दोर में पुलिस और प्रशासर ने भी अपनी कमर कसली है चनाव और त्याहारों को देखते वे शहर में शांती बनाया रखने का संदेश देने के लिए कलेक्टर आशीश सिंग और अडिशनल कमिशनर अमिट सिंग के नेतरत में शहर के सभी पूलिस अधिकारियों के साथ पूरे शहर के दोरा किया गया पर इसके फ्लाग मार्श का जाइजा लेते वे रिशनल कमिशनर अमिट सिंग और कलेक्टर आशीश सिंग से न्यूजिटिन की टीम ने बात की देश में लोग सभाचुनाओं का एलान हो चुका है आचार सिंथा लग चुकी है और इसमक्त इंदोर में एक बड़ा फोर्स वह इसमक्त सड़कुब नजर आ रहा है सर किस तरीके जब करवाई की जए क्या एकसन हने वाला आदस आचार संगीता लग गई है और आदस आच पचास गाड़ियां है और पांसो का बल है जो 34 किलो मीटर का जो इंदोर सहर का इलाका है वहां पे ब्रमण करेगी और लगातार हम एनाउंस करते रहेंगे पी सिस्थम के माद्यम से कि आदस आचार संगीता इंपूस कर दी गई है और आदस आचार संगीता का पालन किया ज अधर कितने समेंदन सील मदान केंदे कितने मदान कें तो कितने मदाता है जो लोग सबाचनाव में बोट डालने वाले हैं टोटल 2689 हमारे बूत हैं जिस पर 27,95,000 वोटर जो है अपने मदान का प्रियोक करेंगे जहां तक समेंदन शील केंदरों की बात है स्डी ओपी और स सेक्टर ऑफिस हैं सेक्टर पुलिस ऑफिस हैं उनके द्वारा कमाइंड विजिट करके प्रारंविक सूची तयार करी गई है कारणों के साथ में हम लोग उसकी समिक्षा करके अगले साथ दिनों के अंदर सूची को फाइनल करेंगे और जितने भी समेदन शील केंदर आइ अडिजनल पुलिस कमिशनर के साथ में इंदो प्रहमन पर निकल चुकी है क्योंकि आदर्श अचार सहींता लग चुकी है वीडियो जनलिश्ट डगले साथ मितनेश गुप्ता निव्ज एट्टीन इंदौर दिया है कलेक्टर कर्मवेश अर्मा और एस्पी धर्मराज मुनानिक की निर्देश के बाद एस्डी एम भासकर गाचले एस्पी तरुनेंद्र सिंग बगेल सीमो एम आर निगवाल सड़क पर उत्रे और शहर में संपत्ति विरूपन की कारवाई की लोकस्व चुनाओं की आचार सहीता लगते ही प्रसाशन पूरी तरीके से एक्सं बोड मोड पर है लगातार कारवाई चल रही हमारा साथ अज से पूरे शहर पूरे देश पूरे प्रदेश में आचार सहीता लागू हो चुकी है निर्वाचनकी इसके तहद जो चौविस घंटे में पहले कारवाई करनी रहती है सबीसाज की संपत्तियों पे से संपत्ति का वीरूपण की कारवाई की जाती है उसके तहत हम लोग आज पूरी टीम निकली हुई है पूरे शहर में जहां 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 भी साश की कार्याले हैं साश की संपत्तियों हैं उसको हटाया जा रहा है और आज चौविस घंटे में पूरी कारवाई कर ली जाएगी लगातार कारवाई चल देए एडिसनल एस भी मु आज ये संपत्त बिरूपर अध्रियम के तहत सास की भाहनों से जो फोटो और बैनर लगे हुए हैं उनको रिमूब किया जा रहा है सर ये कब तक चलेगी कारवाई ये तो पूरा आचार सहीता जत्मक रहेगी तब तक चलेगा तो कुल मिला करें कहा जा सकता है कि आचार सहीता लगते ही प्रसासन पूरी तरीके सब्सक्रावाद की विधायक ती राजा सिंग दो दिन से उज्जैन दौरे पर हैं वो हर साल अपनी संसा के माध्यम से सामुहिक विवहा करवाते हैं वहा के पश्चाथ, शादी करने वाले जोडों को देश के अलग अलग धार्मी शहरों में ले जाकर भगवान के दरशन भी करवाते हैं इसी कड़ी में वो महाकाल मंदल के दरशन करने पहुंचे जहां उनके साथ सेल्फी लेने वालों की भीड लग गए हैदरबाद के गोशा महल विधासभा शेत्रिक विधायक्ती राजा सिंगे महाकाल मंदर के एक किलोमेटर की परिधी में लगने वाले मटन चिकन की दुकानों को खटाने की बात कही साथी बंगाल को लेकर भी विवादित बयाद देगा सामरवा समय 특 Pastor किया जाता है तो हर वकिसी प्राचिन पुनिश्य के उने जोड़ों क کے परिवार के लोग को दर्शन कराते हैं अब लोग हमारी समयति के सबी龍 और आप सुछिन महाकाल के दर्शन करने के लिए और लगबत बहुत सुंदरी दर्शन होए और बहूत ही अच्छी रुबस्ता भी हुई है और आज का अब इस पकार से रहा खबर शोपूर से जहां कृष्ची उपज मंडी में धर्म काटे के बजाए छोटे तॉल काटे से खरीदी पर नाराज किसानों ने हाईवे पर जाम लगा दिया हालाकि अधिकारों के आश्वासन के बाद जाम को खोल दिया गया लेकिन जाम के दौरान हाईवे पर दोनों ही तरफ गाड़ियों की लंबी-लंबी कतारे लग गई और वाहन चालकों से लेकर यात्रियों को परिशानिया उसको लेकर के विवाद हुआ था और इसमें प्रुसासन से हम लोगों ने बैठ करके मांग करिए विवादों को सुल जाएं अगर ऐसे तरह की विवाद होते रहेंगे तो हम सब किसान संगठन मिलकर के इसका पुर्जोर विरोध करेंगे जबलपूर में कॉंग्रस ने बीजेपी के खिलाब जोड़दार प्रदर्शन किया कॉंग्रस ने बीजेपी पर इलेक्टोरिल बॉंड के जरिये चंदा लेने और दूसरी पार्टियों को CBI और ED के जरिये ड़ाने धमकाने क्या रोप लगाए हैं मालवे चौक पर कॉंग्रस के पाश्चद और संग्धन पतादिकारियों ने नारेबाजी की और बीजेपी के खिलाब प्रदर्शन किया कॉंग्रस ने ताउ का कहना है कि बीजेपी ने चंदे के बदले धंदे को बढ़ावा दिया पार्टी भारत देश में एक्स्टोर्शन की ब्रांड अम्बैजडर बन गई है सीबी आईटी एडी और कैग को पहुचाऊंगा उत्योगपती व्यापारियों को धमकवाऊंगा मन मापेक चंदा वसूलूंगा आप देखिए इलेक्ट्रॉल बॉंड के माध्यम से जो चंदा होगाई की गई है और जिन कंपनियों से भारी भरकम अर्मों खर्मों का चंदा लिया है भारतियांता पार्टी ने वो देश के कहीं न कहीं अपरादी हैं वो कंपनियां उन पर भेष्टाचार के आरोप लगे थे और उन पर E.T. और C.B.I. की जाँच बैठी थी उन पर चापे मारी हुई थी मुहीं सीधी में राजिसभाज सांसद ने बीजेपी से स्तीफा दे दिया अजेप्रताप ने स्तीफा दिया और पार्टी पर गंभी आरोप लगाए टिकेट आ रहे थे अजेप्रताप सीधी से लेकिन वहाँ टिकेट नहीं मिला तो ऐसे में अब निर्दली चुनाव लड फिरफनी नदिर्थ हो एस भावना में में जवर विश्वात से रखता हूं और सभी संग्दण ओंको के हम ड़ी नंदीक संग्दणiving मैं समस्तों किस बात का ध्यान रखना चाहिए कि सभी समाज का प्रक्नित हो सके जिस्टे कि सभी समाज की बात सभी समाज की विशे उनकी भावना है गौालियर की पी-एच-ई घोटाले के मास्टर माइंड ही डलाल लगबग नौ महीने बाद पुलिस के हाथ आया है उसने खुद को गुडाले से अलग बताकर स्टाफ के ऊपर ही ठीक रापोर दिया समझा ये भी जा रहा है कि नौ महीने की फरारी के दौरान वो पुलिस और विभाग की जांच और कारवाई से खुद को बचाने का शड्यंत्र कानूनी विश्ची शग्यों के साथ मिलकर रच चुका होगा रतलाम में नशे के कारोबारी और नशा करने वाले दस लोगों को पुलिस ने अरेस्ट किया है नारोपियों से करीब पॉने दो लाग की स्मैक, MD ड्रग और गांजा जब्त किया गया है पॉलिस ने शेहर के तीनों थाना शेत्र में एकार रवाई की है जिससे नशे के साथागरों में हड़कम मचा हुआ है इस पूरे मामले में मंदुसौर जिले के रहने वाले जफर नाम के मास्टर माइन का नाम सामनी आ रहा है जो शेत्र में ड्रग्स की सप्लाई कर रहा है ब्राउन शुगर जो है वो बरा मद हुई है